hema malini पर अभद्र टिप्पणी के मामले में सुरजेवाला को नोटिस जारी हो गया है। दरअसल हरियाणा राज्य महिला आयोग ने भेजा है randeep surjewala को नोटिस। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इन randeep surjewala के बयान पर अब जो राजनीति है वो जमकर गरमाने लगी है। हालांकि जब इस पर hema malini से बोला गया तो hema malini ने कहा कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, जनता मेरे साथ है, ये hema malini का कहना था। विवादित बयान पर बीजेपी ने भी पलटवार किया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और इस पूरे मामले में सुरजेवाला को नोटिस जारी हो गया है। हरियाणा राज्य महिला आयोग ने भेजा है randeep surjewala को नोटिस। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इस पूरे मामले में अब जमकर राजनीति भी गरमाने लगी है। बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जमकर हमला भी बोला, सुधांशु त्रिवेदी ने इस पर जमकर हमला बोला। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। मथुरा से बीजेपी प्रत्याशी हैं hema malini. आपको बता दें आज नामांकन उनके द्वारा दाखिल हुआ है। नामांकन दाखिल करने के बाद hema malini ने बताया कि तीसरी बार सांसद बनने पर वो क्षेत्रवासियों के लिए क्या क्या करना चाहती है, ये तो कहा ही कहा, लेकिन साथ साथ में उन्होंने congress नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला के अमर्यादित बयान पर भी कहा कि मोदी योगी से उन्हें महिलाओं का सम्मान करना सीखना चाहिए।